जिले में दम तोड़ती कानून विवस्था एवं बदमाशों के बुलंद होते होसले एक ओर कारनामा सुनकर आपके रोंगते खड़े हो जाएंगे शक्करगर शेत्र के गाउं में खेत की मेड पर एक युवक को करीब आधा दर्जन लोगों ने जम कर पीटा इतना ही नहीं युवक की बेरहमी से पिटाई करने के बाद उसे अचेत अवस्था में नंगा करके फेक दिया गया मारपीट करने के दोरान वहां महिलाए भी मौझूद थी जहाजूर के शक्करगर था शेतर के गाउं में युवक की पिटाई का वीडियो सोशल मीडिया पर जम कर वाइरल हो रहा इसमें कानून को अपने हाथों में लेते हुए कुछ लोगों द्वारा घेयों के खेत में युवक की जम कर पिटाई कर दी बाद में अचेत अवस्था में उसे नगन कर दिया समूचे घटनकरम का वीडियो किसी ने बना कर सोशल मीडिया पर वाइरल कर दिया यह वीडियो शक्करगर थानशेतर के गाउं का बताया जा रहा है इसमें एक युवक को कुछ लोगों द्वारा बुरी तरह से पीटा जा रहा है युवक की बुरी तरह से की गई पिटाई के बाद उसे अचेत हुआ युवक कहीं मरना जाए इस दर्ज से लोग उसे जबरन पानी भी पिला रहे थे एवं उसके घरवालों को सूचना देने की बात भी कह रहे थे प्रथम द्रस्थिया मामला प्रेम फ्रसंग का हो सकता है वीडियो में कुछ महिलाव द्वारा युवती को भगा कर ले जाने की बात कही जा रही थी वहीं शक्करगर थाने के ASI साबुद्धी ने बताया की वारल वीडियो की जांची जा रही है और मामला दर्ज़ की आ जाएगा शक्करगर थानाशेत्र में कानून हाथ में लेने की दूसरी घटना लोगों में कानून का खोफ नहीं है शक्करगर था शेत्र की यह दूसरी घटना है कुछ महापूर भी एक युवक को बकरी चोर समझ कर ग्रामिनों ने अपने कुवे पर रस्ती से बांद कर पिटाई करी थी उसका भी सोशल मीडिया पर वीडियो वाइरल हुआ था शेत्र के लोगों में कानून का खोफ नहीं होने से लगातार लोग कानून को अपने हातों में ले रहे हैं कानूनी कारवाई के बजाए अपने हातों से खुद ही फैसला ले रहे हैं और पिडित का पता लगा करके हैं हमको यहां बुला करके रिपोर्ट लिए हैं और रिपोर्ट दर्च की जा करके आगे की कारवाई की जाने हुआ कर दो